नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricket Mood के एक नई वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं ICC रैंकिंग के T20 नंबर वन बल्लेबाज के बारे में, जो कि हैं Suryakumar Yadav. तो चलिए शुरू करते हैं।
Five, four, three, two, one.
दोस्तों, भारत के स्टार Suryakumar Yadav ICC की ताजा T20 ranking में दुनिया के नंबर वन बल्लेबाज बन चुके हैं और उन्होंने इस मामले में पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान को भी पीछे छोड़ दिया। और ताजा ICC रैंकिंग में Suryakumar Yadav के 863 रेटिंग पॉइंट है, तो वहीं मोहम्मद रिजवान के 842 रेटिंग पॉइंट ही हैं। दोस्तों बता दें, Suryakumar Yadav ने मोहम्मद रिजवान पर 21 रेटिंग पॉइंटों की बढ़त बना रखी है और Suryakumar Yadav T20 ranking में नंबर वन ओवरऑल तेईस बल्लेबाज हैं। वहीं ये मुकाम हासिल करने वाले वो दूसरे भारतीय बल्लेबाज बन चुके हैं। और इससे पहले viratkohli ने सितंबर 2014 से लेकर दिसंबर 2017 के बीच 1013 दिनों तक नंबर वन टी बैटर रह चुके हैं और इसके बाद 863 रेटिंग पॉइंट भारतीय बल्लेबाज द्वारा हासिल किया गया दूसरा बेस्ट रेटिंग पॉइंट है। दोस्तों कोहली ने सितंबर 2014 में 897 रेटिंग पॉइंट हासिल किए थे। और बता दें कि Suryakumar Yadav इस साल टी में शानदार फॉर्म में दिख रहे हैं और वहीं वो इस साल ओवरऑल इस फॉर्मेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं और उन्होंने साल 2022 में अब तक 27 मैचों में इक्यावन दशमलव पिचानवे की औसत और एक सौ तिरासी दशमलव अस्सी के स्ट्राइक रेट से नौ सौ पैंसठ रन बनाए हैं और उन्होंने इस साल इंग्लैंड के खिलाफ 117 रन की पारी खेली थी। तो दोस्तों इस साल Suryakumar Yadav ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में एक शतक और आठ अर्धशतक लगाए हैं। और दोस्तों बता दें कि मोहम्मद रिजवान Suryakumar Yadav के बाद लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं और उन्होंने इस साल 21 मैचों में एक सौ तेईस दशमलव चौरासी के स्ट्राइक रेट पर आठ सौ अट्ठासी रन बनाए हैं। वहीं तीसरे नंबर पर जिम्बाब्वे के सिकंदर रजा हैं और दोस्तों रजा ने इस साल तेईस टी ट्वेंटी मैच में एक सौ इक्यावन दशमलव चालीस के स्ट्राइक रेट से 701 रन बनाए थे। इसी साल टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले viratkohli चौथे स्थान पर हैं, क्योंकि कोहली ने इस साल 18 मैचों में एक सौ चालीस दशमलव शून्य आठ के स्ट्राइक रेट से पचपन दशमलव तैंतीस की औसत से अब तक छह सौ चौसठ रन ही बनाए हैं। दोस्तों Suryakumar Yadav ने कैलेंडर ईयर में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में पाकिस्तान के बाबर आजम को भी पीछे छोड़ दिया है और अब Suryakumar Yadav की नजर पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान के रिकॉर्ड पर भी है। दोस्तों रिजवान ने साल 2021 में उनतीस मैचों में एक हजार तीन सौ छब्बीस रन बनाए थे और वहीं बाबर ने 2021 में उनतीस मैचों में नौ सौ उनतालीस रन बनाए थे। तो दोस्तों Suryakumar Yadav ने अब नौ सौ पैंसठ रन और उन्होंने बाबर को भी पीछे छोड़ दिया। और वहीं दोस्तों Suryakumar Yadav ने साथ ही एक कैलेंडर ईयर में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय के सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले रिकॉर्ड को भी अपने नाम कर लिया है और उन्होंने 2022 में अब तक पचपन छक्के लगाए थे और वो इस मुकाम को छूने वाले पहले खिलाड़ी हैं। और इससे पहले एक कैलेंडर ईयर में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले मोहम्मद रिजवान का नाम था। और दोस्तों रिजवान ने 2021 में बयालीस छक्के लगाए थे। वहीं मार्टिन गुप्टिल ने 2021 में इकतालीस छक्के लगाए और वो तीसरे नंबर पर हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको एक नई वीडियो में। तब तक के लिए Cricket Mood को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।